दोस्तों, आज की हमारी वीडियो Jatropha Plant पर है। ये हमारे गार्डन का सबसे लंबा प्लांट है। इसकी हाइट करीब करीब 14 फीट है। दोस्तों, आज की वीडियो में आपको Jatropha Plant के बारे में फुल इंफॉर्मेशन मिलेगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है karamveer, आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel rooftop gardener karamveer। चलिए जानते हैं।
सब्सक्राइब कीजिए Rooftop gardener karamveer चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट गार्डनिंग वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Jatropha, Sundar Rupa, Ratanjot, jangli arandi, इस प्लांट को काफ़ी सारे नामों से जाना जाता है। ये बहुत ही अट्रैक्टिव और हार्डी प्लांट है जिसे बहुत कम मेंटेनेंस की ज़रूरत होती है। लगभग एक साल के Jatropha Plant में फूल आने लग जाते हैं। ये एक सदाबहार फूल वाला पौधा है। इसके फूलों का रंग लाल होता है। इसके फूल गुच्छों में आते हैं जो देखने में बहुत अट्रैक्टिव लगते हैं। दोस्तों, इस प्लांट की खास बात यह है कि इसमें जो बीज सीड्स आते हैं उससे तेल बनाया जाता है। इसके तेल से आप कार, गाड़ी इत्यादि चला सकते हैं। अमेरिका इत्यादि देशों में इसके तेल से गाड़ियाँ चलाई जाती हैं। Jatropha के सीड से बायोडीजल तेल बनाया जाता है जिसे डायरेक्ट इस्तेमाल किया जा सकता है। Jatropha एक इजी टू ग्रो प्लांट है। आप इसे बीज से, सीड से, कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ये एक सदाबहार प्लांट है जो बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। आप इसे हर प्रकार की मिट्टी में उगा सकते हैं। सारे साल इसमें फूल आते रहते हैं। इसके फूल गुच्छों में आते हैं जो देखने में बहुत सुंदर लगते हैं। अब बात करते हैं इसकी मेंटेनेंस और केयर टिप्स की। Jatropha एक लो मेंटेनेंस प्लांट है जो हर प्रकार की मिट्टी में आसानी से ग्रो हो जाता है। इसकी मिट्टी वेल ड्रेन होनी चाहिए। परफेक्ट पोटिंग सोइल बनाने की वीडियो मैं पहले शेयर कर चुका हूं, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये एक फुल सनलाइट वाला प्लांट है। आप इसे ऐसी जगह रखें जहां पाँच से छः घंटे की डायरेक्ट सनलाइट, सीधी सूरज की रोशनी आती हो। इसके पोट गमले का साइज बारह से चौदह इंच का होना चाहिए। फर्टिलाइज़र कंपोस्ट के रूप में आप महीने में एक बार वर्मी कंपोस्ट या काउडंग कंपोस्ट का इस्तेमाल करें। सबसे पहले आप मिट्टी की हल्की गुड़ाई करें, जैसा आप देख रहे हैं। किसी खुरपी की मदद से मिट्टी की हल्की गुड़ाई करें। हमने मिट्टी की हल्की गुड़ाई कर ली है। अब इसमें कंपोस्ट ऐड करेंगे। एक गमले के लिए लगभग एक से दो मुट्ठी कंपोस्ट काफ़ी रहेगा। ये वर्मी कंपोस्ट है। अब इसमें वर्मी कंपोस्ट, केचुआ खाद डालेंगे, जैसा आप देख रहे हैं। हमारे पोट गमले का साइज़ बड़ा है, इसलिए हम दो मुट्ठी कंपोस्ट इसमें ऐड कर रहे हैं। अगर आपके पास छोटा गमला है तो एक मुट्ठी कंपोस्ट भी काफ़ी रहेगा। अब इसमें लगभग तीस से पचास ग्राम नीम की खली का पाउडर डालेंगे, जैसा आप देख रहे हैं। दोस्तों, एक गमले के लिए लगभग सौ ग्राम कंपोस्ट और बीस ग्राम नीम की खली का पाउडर काफ़ी रहेगा।
हमने इसमें कंपोस्ट और नीम खली का पाउडर डाल दिया है। अच्छे से इसे मिट्टी में मिक्स करें और इसमें पानी डालें। ये काम आपको महीने में सिर्फ एक बार करना है। आपका प्लांट सालों साल हेल्दी और हरा भरा बना रहेगा। अब इसमें पानी डालेंगे। पानी इतना ज़रूर डालें कि इसकी रूट्स जड़ों तक पानी पहुंच सके। jatropha Sundar Rupa एक बहुत ही प्यारा और लो मेंटेनेंस प्लांट है। आप इसे अपने गार्डन में ज़रूर लगाएं। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक share सब्सक्राइब करें। Thank you.